मैंने ये आज तीन चार बातें सिद्ध की नमबर वन चिदंबरम को पता था कि कैबिनेट डिसिशन 2003 का कि उनको राजा के साथ मिल करके स्पेक्ट्रम का दामकोते करना है दूसरा है कि उनको पता था राजा घोशना करने के पहले ही कि वो एक 1650 करोड रुपे का इंट्री फी चार्ज करने वाला है राजा और अधिकारियों ने उनसे कहा हस्तक शेप करिए नहीं तो बहुत बड़ा नुक्सान होगा हमारी देश की रेमिन्यू में लेकिन हमने दस्तावे दिखाए कि प्रदान मंतरी को जैनुरी 15 2008 को लिखते हैं चिदंबरम प्रदान मंतरी को कि इसको क्लोस चैप्टर बनानी चाहिए आगे भैस नहीं होनी चाहिए फिर उसके बाद ये जो दिया गया लेटर अव इंटेंट उसके साथ स्पेक्ट्रम देना है उसका दाम क्या होना चाहिए उसके लिए चिदंबरम और राजा की मीटिंग हुई थी 30 जैनुरी 2008 को उसका मिनिट्स मैंने पेश किया है हलांकि उसका नाम मिनिट्स नहीं दिया है नोट्स लिखा है बट मिनिट्स मैंने पेश की कि क्या राजा ने कहा क्या चिदंबरम ने कहा है उसमें कि स्पेक्ट्रम जो दिया जाएगा लाइसेंस के साथ वो मुफत में दे आ जाएगा और सिरफ 4.4 मेगा हर्ट नहीं 6.2 वो भी आवाई तो ये तो राजा से पर आके पढ़ गए थे फिर तीसरा उन्होंने राजा को सिखाया मैंने दसावेश पेश की CBI फाइल से निकाल कर उसमें उन्होंने ये लिखा है राजा ने लिखा है अपने आफिसर्स को कि चिदमरम ने मुझे समझाया कि स्वान टेलिकॉम और यूनिटेक को ये लाइसेंस तो नहीं बेच सकते बट कंपनी को बेच सकते उसके साथ लाइसेंस चली जाएं तो तुमारा क्या कसूर है तो ये बैमानी उसने राजा को सिखाई ये बड़ा हुस्ताद था वो राजा छोटा हुस्ताद था तो ये मैंने सिद्गी डॉकिमेंट्स के साथ प्रदान मंतरी का अभी बयान आया है पार्लिमेंट में कि मैं क्या करूँ ये दोनों अधिकरित थे इंडिये गवर्मेंट के कैबिनेट डिसिशन के अनुसार और उन्होंने आकर मुझे का कि ये दामते कर लिया है तो उसका भी पुछ्टी हो गया है आंखिर में मैंने हो मिनिस्टी का नोट निकाला जो फाइनांस मिनिस्टी को लिखी गई थी कि स्वान को और यूनिटेक एटी सलाट और टेली नौर को नहीं बेचना चाहिए क्योंकि स्वान और एटी सलाट और एटी सलाट और यूनिटेक दोनों पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए कमपनीज हैं और IISI किसे प्रवावित है और शाहिद वल्वास तो है जो मैनेजिंग डिरेक्टर दिल्लियम इंडिया में है वो तो दाउद इबराहिम का अदमी है यह हो मिनिस्टी का रिपोर्ट है और उस पर प्रदान मंतरी ने को मैंने चिठी लिखी थी प्रदान मंतरी ने हो मिनिस्टी को चिठी लिखा कि जवाब दो इसका ताकि मैं स्वामी को जवाब दे सकूँ यह कब की बात है पिछरे साल की चिठी सुप्रीम कोट में भी कहा था कल का भी जिकर आया था कल और CPI को कहा कि इस फ़र जवाब दो अभी तक जवाब नहीं दिया आप ने ये भी कहा था कि कैमिनेट के पास भी ये मामला भीजा जा सकता था वो आ रहा हूं मैं वो आंकिर में तो ये कुल मिला करके देश के साथ गदारी हुई है